यहेच्केल भविश्वक्ता की पुस्तक अध्याय साथ फिर यहोवा का यहवचन मेरे पास पहुचा। हे मनुष्र के संथान प्रभु यहोवा इस्राइल की भूमी के विशे में यो कहता है कि अंत हुआ। चारों कोनों समेद देश का अंत आ गया है। तेरा अंत भी आ गया। और मैं अपना कोप तुझ पर भढ़का कर तेरे चाल चलन के नुसार तुझे दंड दूँगा। और तेरे सारे घिनवने कामों का फल तुझे दूँगा। मेरी दयाद रुष्टी तुझ पर न होगी और न मैं कोमलता करूँगा। और जब तक तेरे घिनवने पाप तुझ में बने रहेंगे तब तक मैं तेरे चाल चलन का फल तुझे दूँगा। तब तु जान लेग प्रभु यहोवा यह कहता है। अब थोड़ी ही दिनों में मैं अपनी जलजलाहट तुझ पर भढ़काऊंगा और तुझ पर पूरा कोप उंडे लूँगा और तेरे चाल चलन के अनुसार तुझे दंड दूँगा और तेरे सारे घिनोने कामों का फल तुझे भुखताऊंगा। मेरी दयादृष्टी तुझ पर न होगी और न मैं तुझ पर कोमलता करूँगा। मैं तेरी चाल चलन का फल तुझे भुखताऊंगा। और तेरे घिनोने पाप तुझ में बने रहेंगे। तब तुम जान लोगे कि मैं यहवा दंड देने वाला हूँ। देखो, उस दिन को देखो, वहां आता है, चक्र घुम चुका, छड़ी फूल चुकी, अभिमान फूला है, उपद्रव भढ़ते बढ़ते दुष्टता का दंड बन गया, उन में से कोई न बचेगा, और न उनकी भीड भाड न उनके धन में से कुछ रहेगा, और न उन मे से किसी के लिए विलाप सुन पड़ेगा, समय आ गया, दिन निकट आ गया है, न तो मोल लेने वाला आनंद करे, और न बेचने वाला शोक करे, क्योंकि उनकी सारी भीड पर कोब भड़क उठा है, चाहे वे जिवित रहे, तव भी बेचने वाला बेची हुई वस्तु के प पाएगा, क्योंकि दर्शन की यह बात देश की सारी भीड पर घटेगी, कोई न लवटेगा, कोई भी मनुष्य जो अधर्म में जिवित रहता है, बल न पकड़ेगा, उन्होंने नरसिंगा फूका, और सब कुछ तयार कर दिया, परंतु युद्ध में कोई नहीं जाता, क क्योंकि देश की सारी भीड पर मेरा कोप भड़का हुआ है, बाहर तलवार और भीतर महंगी और मरी है, जो मैदान में हो, वह तलवार से मरेगा, और जो नगर में हो, वह भूक और मरी से मारा जाएगा, और उनमें से जो बच निकलेंगे, वे बचेंगे तो सही, परंतु अपने अधर्म में फसे रहकर, तरायों में रहने वाले कबुत्रों की नाई पहाडों के उपर विलाप करते रहेंगे, सबके हाथ धीले और सबके घुटने अती निर्बल हो जाएंगे, और वे कमर में ताट कसेंगे, और उनके रोये खड़े होंगे, सबके मुह सूख जा वे अपनी चांदी सडकों में फ्रेक देंगे, और उनका सोना अशुद्ध वस्तु ठेरेगा, यहवा की जलन के दिन उनका सोना चांदी उनको बचानना सकेगी, न उससे उनका जी संतुष्ट होगा, न उनके पेट भरेंगे, क्योंकि वह उनके अधर्म के ठोकर का कारण ह हुआ है, उनका देश जो शुभायमान और शिरोमनी था, उसके विशे में उन्होंने गर्वही गर्व करके, उसमें अपनी गहुनित वस्तों की मूरते और गहुनित वस्तों बना रखी, इस कारण मैंने उसे उनके लिए अशुद्ध वस्तु ठेराया है, और मैं उसे लू अपवित्र कर डालेंगे, मैं उनके मुह फेर लूँगा, तब वे मेरे रक्षि स्थान को अपवित्र कर डालेंगे, और डाको उसमें घुसकर उसे अपवित्र करेंगे, एक सांकल बना दे, क्योंकि देश अन्याई की हत्या से और नगर उपद्रों से भरा हुआ है, मैं अ सामर्थियों का गर्व तोड़ दूँगा, और उनके पवित्र स्थान अपवित्र किये जाएंगे, सत्यनाश होने पर है, तब धुनने पर भी उन्हें शांती न मिलेगी, विपत्ती पर विपत्ती आएगी, और उड़ती हुई चर्चा पर चर्चा सुनाई पड़ेगे, और लोग भविश वक्ता से दर्शन की बात पूछेंगे, परन्तु याजग के पास से व्यवस्ता और पुरुनियों के पास से सम्मती देने की शक्ती जाती रहेगी, राजा तो शोक करेगा, और रईस उदासी रुपी वस्तर पहिनेंगे, और देश के लोगों के हाथ धि तब वे जान लेंगे कि मैं यहवा हूँ